Hello friends, welcome to my channel. Friend, आज के इस वीडियो में हम आपको kurti cutting के कुछ खास टिप्स देंगे इस वीडियो में, तो इस वीडियो को पूरा देखें। जिसे cutting करने के लिए हमने ये कपड़े को इस तरीके से सिंगल में फोल्ड किया है। सिंगल में फोल्ड करते हुए देखिए इसमें जो बूटे बने हैं उसे हमने ऐसे ऊपर की तरफ रखा है। बूटों का मुंह हमेशा ऊपर की तरफ रहना चाहिए। तो ऊपर की तरफ से हमने एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लिया है। उसके बाद हमें नॉर्मली मीडियम साइज़ के हिसाब से लंबाई के निशान लगाना है। तो आर्म होल एंड चेस्ट का निशान मैं सात इंच पर लगाऊंगी और कमर का निशान साढ़े चौदह इंच पर और हिप का निशान मैं साढ़े इक्कीस इंच पर लगाऊंगी। तो ये जो तीनों निशान हमने लगाए हैं ये मीडियम साइज़ के हिसाब से हैं। तो अब हम इन निशानों को सीधा कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से रखते हुए स्केल को हमने तीनों निशानों को सीधा कर लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाना है। तो शोल्डर हमारा पंद्रह इंच था तो हम उसका हाफ लेंगे साढ़े सात इंच। तो इस तरीके से मैंने साढ़े सात इंच पर ऐसे इंची टेप को रखते हुए साढ़े सात इंच पर निशान लगा दिया है। चेस्ट और आर्म होल वाली लाइन पर भी हम साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे। अब इन दोनों निशानों को हमें ऐसे मिला देना है। देखिए ये हमारे फ्रंट आर्म होल का निशान है। अब हम बैक आर्म होल के लिए ऐसे हाफ इंच बाहर की तरफ निशान लगाएंगे और उसे भी हम शोल्डर से मिला देंगे। देखिए हम इन दोनों निशानों को हमने मिला दिया है। उसके बाद हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट का वन फोर्थ है हमारा साढ़े नौ इंच, यानी चेस्ट था अड़तीस इंच, तो मैंने उसमें हाफ इंच की लूजिंग ऐड करी है और दस इंच पर निशान लगाया है और यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है। देखिए इस तरीके से उसी प्रकार से कमर का निशान लगाएंगे। कमर का नाप है चौंतीस इंच, तो चौंतीस का हाफ साढ़े आठ और हाफ इंच मैंने उसमें लूजिंग ऐड की है। तो टोटल हमारा यहाँ पे नौ इंच आता है। तो नौ इंच पर निशान लगाते हुए मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है मार्जिन के लिए। तो उसके बाद हमें हिप का निशान लगाना है। तो हिप चालीस इंच है तो उसका वन फोर्थ दस इंच होता है और मैं उसमें हाफ इंच लूजिंग ऐड करूँगी तो साढ़े दस हो जाता है। तो मैंने साढ़े दस पर निशान लगाते हुए एक इंच चाक फोल्डिंग के लिए लिया है। उतना ही हमें नीचे भी निशान लगाना है। तो देखिए यहाँ पर भी मैंने साढ़े दस पर निशान लगाया जितना हमारा हिप साइज़ था, और एक इंच चाक फोल्डिंग के लिए निशान लगाया है।
उसके बाद हम इन सभी निशानों को देखिए, चाक वाले निशान को हम बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट वाले स्केल से मिला देंगे ताकि हमारे चाक बिल्कुल स्ट्रेट बने। तो दोनों हमने मिला दिए हैं। अब हम हिप वाले निशान को ऐसे कमर से तिरछे में मिलाएंगे जैसा हमारा kurti का कमर का शेप होता है, और चेस्ट से फिर कमर को ऐसे मिला देंगे। देखिए इस प्रकार से हमने इसे जिगजैग में मिला दिया है। अब हम मार्जिन वाले निशान को भी उसी प्रकार से मिला देंगे। देखिए इस प्रकार से बिल्कुल परफेक्ट हमारी kurti में गोलाई आई है, जैसे हमारी कमर का शेप होता है। उसके बाद हमने गोलाई वगैरह दे दी है। अब हम आर्म होल में इस प्रकार से गोलाई देंगे। तो देखिए ये हमारे फ्रंट आर्म होल की शेप है जिसे मैंने हल्का सा नीचे से दिया हुआ है, और ये वाला हमारे बैक आर्म होल का शेप है। उसके बाद हम यहाँ पे अपने नेक को ड्रॉ करेंगे। तो नेक की चौड़ाई मैंने पौने तीन इंच रखी है, आप अपनी पसंद के अनुसार रख सकते हैं, और लंबाई मैंने यहाँ पर सात इंच रखी है। उसके बाद देखिए हमने एक बॉक्स रेडी कर लिया है और इसमें हमें राउंड शेप देना है इस प्रकार से। तो देखिए यहाँ पे हमारे नेक को भी हमने ड्रॉ कर लिया है। अब हम as it is same kurti को ऐसे कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर kurti को कट कर लिया है हमने। उसके बाद हम सेंटर में कट लगाएंगे और नेक लाइन में और चेस्ट के पास कट लगाना है, और ये जो वेस्ट की लाइन है यहाँ पर और हिप वाली लाइन पर भी हम कट लगा देंगे, जिससे कि फिटिंग करने में हमें पता रहता है और बहुत ही आसानी होती है। तो देखिए kurti को हमने सेम कट भी कर लिया है और यहाँ पर हमने अपने दूसरे फैब्रिक को बिछा लिया है बचे हुए को, जिससे हम अपने kurti का बैक पार्ट कट करेंगे। तो देखिए बूटे जो है हमारे फ्रंट पार्ट में ऊपर के साइड जा रहे हैं, तो आपके बैक पार्ट में भी बूटे जो है वो ऊपर की तरफ ही जाने चाहिए। और अपने बैक पार्ट में हमने इस तरीके से कटे हुए वाले फ्रंट पार्ट को सेट कर लिया है और सेट करते हुए हमें बिल्कुल सेम cutting कर देना है। इस तरीके से यहाँ पर हम अपने बैक पार्ट को बिल्कुल सेम cutting करके हटा देंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसका हम बाद में यूज़ करेंगे। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से हमने जो है अपने बैक पार्ट को भी कट कर लिया है और यहाँ पर भी जो है हमने कट्स वगैरह लगा दिए हैं। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है जिसमें आर्म होल की शेप है। तो हम इस तरीके से अपने फ्रंट वाले पार्ट में आर्म होल की जो शेप है उसे भी कट करके हटा देंगे, क्योंकि वो हमारी एक्स्ट्रा होती है। उसे हम इस प्रकार से हाफ इंच छांटते हैं तो हमारे आर्म होल में झोल वगैरह नहीं आता है। तो देखिए हमने यहाँ पे अपने फ्रंट पार्ट में से मार्जिन को कट कर दिया है। मैं इस पर लिख देती हूँ ये हमारा फ्रंट है और ये हमारा बैक पार्ट है। देखिए दोस्तों kurti cutting होकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।